हेई गाईज वेलकम बैक तो माई चानल गाईज आज की वीडियो का टॉपिक है अगर आप अपने किसी भी फ्रेंड को या बेस्ट फ्रेंड को बर्डे विश करना चाहते हैं तो यह वीडियो आपके लिए हेलफुल है यानि धे सारे प्यार के साथ खास अंदाज में विश क जो किसी दूसरे की तरह नहीं है यानि आप यहां पर यह कहना चाहरे हैं जो सबसे अलग है जो बिलकुल खास है और आपकी बेस्ट फ्रेंड है सेकिंड बर्डे विश है आइम ग्रेटफुल दैट यू आर पार्ट ओप माई लाइफ हापी बर्डे बेस्टी इसका मतलब ह होता है मैं शुकुर गजार हूँ यानि थैंक्फुल हूँ कि तुम मेरी लाइफ का एक हिस्सा हो तुम मेरी लाइफ में हो मैं इसके लिए ग्रेटफुल हूँ और थैंक्फुल हूँ नेक्स्ट बर्डे विश आप कह सकते हैं में गॉट शौवर यू विद ब्लेसिंग ट इसका मतलब होता है आपको खुश स्वस्त सबसे हटकर और कमाल का जनब दिन मुबारक हो एक्सेप्शनल का मतलब है सबसे हटकर असाधारन जो बिलकुल ही अलग हो नेक्स्ट देखते हैं नेक्स्ट है आइम ग्रेटफुल फोर यूर ट्रू फ्रेंडशिप होप यूर बर बर्दे ऐसा ही अमेजिंग हो जैसे तुम हो नेक्स्ट आप अपनी फ्रेंड को कह सकते हैं या बेस्ट फ्रेंड को बोल सकते हैं I am so proud to be your best friend may you have happy healthy birthday यानि मैं तुम्हारे best friend होने पर गर्ब महसूस करती हूं या करता हूं तुम्हारा birthday happy or healthy हो नेक्स्ट आप कह सकते हैं friends listen to what you say best friend listen to what you don't say happy birthday इसका मतलब होता है friends वो सुनते हैं जो तुम कहते हो लेकिन best friend वो सुनते हैं जो तुम नहीं कहते हैं यहां पर इसका मतलब यह है कि आप उन्हें best friend की value बता रहे हैं और आप यह बता रहे हैं कि friends में और best friend में किस तरह से difference होता है किस तरह से अंतर होता है औ वो भी सुन लेते हैं, यानि बहुत ज़्यादा वैल्यू आप उनको दे रहे हैं। नेक्स्ट देखते हैं, You know all about me, I know all about you, we are best friend, Since we can read each other's mind, I don't need a creative message, happy birthday. यानि तुम मेरे बारे में सब जानते हो, और मैं तुम्हारे बारे में, हम best friend हैं, क्योंकि हम एक दूसरे का mind पढ़ सकते हैं, इसलिए मुझे कोई creative message, यानि की बनाया हुआ message भीजने की जरूरत नहीं हैं। इस तरह से आप message करेंगे, तो ये भी बहुत अच्छा feel कराता है, और best friend की जो quality होती है, जो उनकी value होती है, उसको describe करता है, तो इस तरह से भी आप उनको message कर सकते हैं, यानि इसका मतलब हुआ, तुम बहुत दयालू, खुबसूरत और शानदार person हो, मैं तुम जैसी friend को पाकर बहुत lucky हूँ, मेरी प्यारी friend को happy birthday, यहाँ पर आप उनकी तारीफ करते हुए इस तरह से भी message कर सकते हैं, नेक्स्ट देख लेते हैं, इसका मतलब होता है, कभी भी बदलना नहीं, क्योंकि तुम जैसे हो, सबसे ही अच्छे हो, यानि आप बेस्ट हो, आप उनको यह एहसास दिला रहे हैं, यह फिल करा रहे हैं कि आप बहुत अच्छे हो, बेस्ट हो, इसका मतलब होता है, जो भी हमने पुराने सालों में साथ में मस्ती भरा टाइम गुजा रहा है, यानि जब-जब हम साथ रहें और हमने फन किया, उन सब के लिए मैं थैंक्फुल हूँ, इस तरह से आप अपना प्यार जाहिर कर सकते हैं, और उनको बता सकते हैं कि आपके लिए वो कितने इंपॉर्टन है, नेक्स्ट बर्डे विच देखते हैं, इसका मतलब होता है, तुम्हारे जैसा दोस्ट डाइमंड से भी ज्यादा कीमती है, तुम्हारे बर्डे ने मुझे ये चांस दिया है कि मैं अपना लव और केर को तुम्हारे लिए एक्स्प्रेस कर सकूँ, नेक्स्ट और लास्ट बर्डे विच देख लेते हैं, इसका मतलब होता है, मैं बहुत प्राउट फिल करता हूँ, या करती हूँ, तुम्हारे दोस्ट को पागर, तुम्हें मुझे सपोर्ट किया मेरे अच्छे और बुरे टाइम में, तो इस तरह से आप अपने बेस्ट फ्रेंड को बेस्ट फिल करा सकते हैं, ये बड़े विचिस के साथ, और उनको बड़े विच कर सकते हैं, एक अच्छे ब्यूटिफुल मेसेज के साथ, तो आई होप आपको वीडियो पसंद आए होगी, पसंद आए तो वीडियो को बड़े बाई!